हेलो बच्चों, आज हम लेके आए हैं apragami tarang. बच्चों यह इसकी तीसरी भाग है और आपके स्क्रीन पर कुछ फॉर्मूले हैं, देख लो। चलिए बच्चों आगे सवालों को देखते हैं। यदि आपने इससे पहले वाले भागों का सवाल नहीं देखा है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर लिंक मिल जाएगा। चलिए बच्चों 19 नंबर सवाल क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पर, आइए पढ़ते हैं। एक मीटर लंबा कांच की एक नली है, ऊर्ध्वाधर स्थिति में जल से पूरी भरी हो। अच्छा, जल नीचे से धीरे धीरे टपकता है, तो यदि कंपन करता हुआ बच्चों आवृत्ति दिया है, मान लिया हमने एन की वैल्यू दिया है चार सौ पंचानवे हर्ट्स, बच्चों आवृत्ति दिया है हमें, और कह रहा है बेटा यदि अनुनाद ज्ञात कीजिए। अनुनाद मतलब बेटा एल वन हमें ज्ञात करना है, एल टू हमें ज्ञात करना है, एल थ्री हमें ज्ञात करना है, ये सब हमें ज्ञात करना। अनुनाद में बेटा उसकी लंबाइयाँ हमें ज्ञात करनी पड़ेंगी। यदि वेग दिया हो, कितना दिया है 330 मीटर पर सेकेंड, लेकिन स्पीड क्या है बेटा जीरो डिग्री सेल्सियस पर। आइए बच्चों जीरो डिग्री सेल्सियस पे हम ज्ञात करते हैं। सबसे पहले आपको एक फार्मूला याद करना पड़ेगा बेटा, ये है प्रथम बेटा फार्मूला है प्रथम अनुनाद की लंबाई, प्रथम अनुनादी लंबाई जो इसका फार्मूला होगा वो होगा बच्चों एल वन बटे वी बटे फोर एन। ठीक बच्चों, ये होगा फार्मूला। तो आपको क्या करना है यहाँ पर, ये एल वन है बच्चों, क्या है ये एल है, ये वन है। ठीक बच्चों, तो एल वन बराबर वी, वी की वैल्यू कितनी है तीन सौ तीस बटे फोर एन। बेटा ये एक सिरे पे जो जब बंद होता है बेटा एक सिरे पे ना, तो ये फार्मूला लगाते हैं, याद रखना। एन की वैल्यू कितनी है चार सौ पंचानवे। बच्चों यहाँ से एल वन की वैल्यू पहले आप निकालो। यदि आप इसको सॉल्व करोगे तो एल वन की वैल्यू क्या आएगा, या तो एक काम करिए इनको डिवाइड दे दे कहिए, सेंटीमीटर में निकालेंगे फिर। आइए बच्चों ये मीटर में है सेंटीमीटर में बदलते हैं इसको। ठीक, कैसे बदलेंगे आइए हम आपको बताते हैं। पहले इनका गुणा भाग करिए, जब इनको भाग देंगे गुणा करके तो पहले आइए गुणा करिए तीन सौ तीस। बच्चों जब इसका आप गुणा करेंगे पैंतालीस तो क्या आएगा, चार पंचे बीस का जीरो हासिल लगा दो, चार नौ छत्तीस, छत्तीस अड़तीस हासिल लगा तीन, चार चौक सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, ये आएगा आंसर। इसके बाद क्या होगा बच्चों, अब जीरो जीरो कैंसिल हो गया। अब इसमें अगर आप भाग दोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा किसमें, जीरो दशमलव वन सिक्स सेवन मीटर। आप इसे सेंटीमीटर बदलोगे, सौ से गुणा करोगे तो सोलह दशमलव सेवन सेंटीमीटर। बच्चों ये आ गया एल। ठीक है, चलो बेटा इसके बाद फार्मूला क्या होता है, द्वितीयक लंबाई। द्वितीयक, देखो बेटा इसमें जो बंद है ना इसमें विषम पाया जाता है, विषम नंबर पाया जाएगा, आप ध्यान देना। द्वितीयक अनुनादी लंबाई क्या होगा बेटा, अनुनादी लंबाई, इसका जो फार्मूला मेरा होगा वही होगा यहाँ पर, जैसे एल टू है, समझिएगा मेरी बात। अब देखिए विषम वन है, अब यहाँ पर बेटा थ्री भी करेंगे हम, ठीक है। अब फिर तृतीयक कैसे निकालेंगे बच्चों, तृतीयक पहले आप द्वितीयक निकाल लेते हैं बच्चों। चलिए आइए निकालते हैं बच्चों, ध्यान से देखो थ्री, अब इस चीज़ को एल लिख सकते हैं, एल इतने चीज़ को देखो वी है ना बेटा, वी अपॉन फोर एन, इसको एल वन लिख सकते हैं, एल वन, तो ये मेरा एल वन हो जाएगा। तो एल टू बराबर three into L one, L one की वैल्यू कितना है सोलह दशमलव सेवन सेंटीमीटर, गुणा करिए बच्चों एल टू बराबर सोलह दशमलव, इसका अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो अड़तालीस कितना जगह अप्रॉक्सी पचास के आसपास आ जाएगा अप्रॉक्सी, ठीक है। मल्टीप्लाई करके देख लेना बच्चों, ठीक बच्चों, पॉइंट में आया तो छोड़ देना, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। चलिए बच्चों अब तृतीयक निकालते हैं। तृतीयक अनुनादी लंबाई, इसका फार्मूला क्या होगा बेटा, इसका फार्मूला होगा एल थ्री बराबर विषम ना one three five, five V upon four N आएगा। इसको भी एल लिख सकते हैं बच्चों, तो एल थ्री बराबर क्या लिखेंगे फाइव एल एल वन होगा। देखिए पूरा एल वन है, देखिए बेटा एल वन ना, एल वन, एल वन की वैल्यू कितनी निकाली थी बच्चों, फाइव इंटू एल वन जो हमारा सोलह पॉइंट सेवन सेंटीमीटर, यही होगा बच्चों। अगर आप यहाँ मल्टीप्लाई कर दें, ध्यान से देखिएगा, एल थ्री आएगा बेटा, पाँच के इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो आएगा वो आपका आंसर तिरासी दशमलव थ्री सेंटीमीटर आया मेरा आंसर। नोट कर लो बच्चों। चलिए बच्चों सवाल नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है आपके स्क्रीन पे, आइए पढ़ते हैं। सवाल बच्चों कह रहा है, ध्यान से देखिए, सवाल कह रहा है एक तीस सेंटीमीटर लंबी कोई नलिका है बच्चों, तीस सेंटीमीटर याद रखना बेटा, किसमें है, सेंटीमीटर में है, इसको भी बाद में मीटर में बदल लेंगे अगर ज़रूरत पड़ेगी तो, ठीक बच्चों। आइए बदल देते हैं, सौ से भाग दे देंगे, सौ से अगर इसमें भाग दे दें तो आइए तीस में अगर सौ से हम भाग दे दें तो कट जाएगा, तो जीरो दशमलव थ्री मीटर आएगा बच्चों। क्या आ जाएगा, जीरो दशमलव थ्री मीटर। कह रहा है एक सिरा बंद हो दूसरा सिरा खुला हो तो कम से कम दो सौ सत्ता दो सौ चौहत्तर आवृत्ति पर अनुनाद होती है बच्चों। ये एन की वैल्यू है, किसकी वैल्यू, इसको एन वन मान ले रहे बेटा, दो सौ चौहत्तर हर्ट्स, ठीक बच्चों। ये गिवन है हमें, सवाल देख लीजिए, पढ़ लीजिए। और कह रहा है बेटा अन्य आवृत्तियाँ भी ज्ञात कीजिए। अन्य मतलब बेटा ये होगा एन टू एन थ्री ज्ञात करना, अन्य में ये दो हो गए ना, उनमें से कम दो के मान ज्ञात करना, केवल दो के बेटा, ठीक है। और कह रहा है बेटा उनकी चाल भी ज्ञात करो, वी भी ज्ञात करो। तो एक काम करते हैं बच्चों, यहाँ पर हम दोनों का मान ज्ञात करने चल रहे हैं, बस आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है बच्चों। इस सवाल में देखिए, जब एक सिरा बंद हो, जब एक सिरा बंद हो तो आपको फार्मूला ये लगाना पड़ेगा एन वन बटे वी अपॉन फोर एल, ये होता है फार्मूला, समझिएगा मेरी बात। तो बच्चों अगर यहाँ से हम हमें क्या एन वन पता है, वेग निकाल सकते हैं, अगर निकालना चाहे ना तो एक काम करो, यहाँ पहले वेग निकाल लीजिए, फिर जो होगा देखा जाएगा। इसको आप ठीक है, यहाँ से हम वेग निकालने चल रहे हैं, ध्यान देना बच्चों। आइए वेग निकालने कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मान लो भी काम आएगा। चलिए बेटा, तो सबसे पहले अगर वी की वैल्यू यहाँ से फाइंड करें तो एन वन फोर एल आएगा। देखो वेलोसिटी भी तो निकालनी है, एन वन एन वन की वैल्यू है दो सौ चौहत्तर इंटू फोर एल की वैल्यू कितनी है जीरो दशमलव तीन। बच्चों जब इन सब का हम गुणा करेंगे तीनों का, तो जो मेरा आंसर आएगा वो आएगा तीन सौ अट्ठाईस दशमलव आठ मीटर पर सेकंड। भैया गुणा कर लोगे, चार तीन आई बारह, तो वन पॉइंट टू, अब इसमें वन पॉइंट टू का गुणा कर लेना, देखना आपका ये आंसर आएगा, करके देख लो। उसके बाद देखिए बच्चों, उसके बाद ये है यहाँ पर ध्यान देना, वी की वैल्यू हो गई है तो वी का मान ये हो गया। इसके बाद हमें निकालना क्या है एन वन एन टू। तो काम करिए बेटा, अब जैसे ये प्रथम है, अगर एन टू निकाले, एन टू क्या विषम नंबर होता है जब बंद होता है एक सीधा, तो ये क्या होगा थ्री वी बटे फोर एल ये होगा। तो एक काम करिए बच्चों ना, या तो वी और एल का मान रखो या तो डायरेक्ट लिख दो। देखो इतने को हम क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा बेटा, इतना मेरा एल है, देखो क्या है थ्री एन वन है, देख लो बेटा क्या है एन वन, तो एन टू बराबर तीन एन वन, एन वन की वैल्यू क्या है, एन वन की वैल्यू जो निकाला ये देखिए दिया ना एन वन, एन वन की वैल्यू क्या है दो सौ चौहत्तर, दो सौ चौहत्तर, इसका गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, गुणा करें तीन चौक बारह का दो हासिल लगा एक, तीन सत्ते इक्कीस एक बाईस का दो हासिल लगा एक, दो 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 तीन छः एक सात, तो कितना आ गया बच्चों, इसकी जो आवृत्ति आ गई, देख लीजिए कहीं गड़बड़ी हो गई क्या, एक मिनट, तीन दूनी छः और यहाँ हासिल दो होगा बेटा, आठ होगा, तो ये क्या हो जाएगा हर्ट्स। तो मेरा आंसर आएगा आठ सौ बाईस, आठ सौ बाईस हर्ट्स। ये क्या आ गया बच्चों, ये आ गया एन टू। आइए बच्चों एन थ्री देख लेते हैं अब। बच्चों यहीं पर देख लो, एन थ्री बराबर क्या होगा, फाइव होगा बेटा, विषम है ना, फिर थ्री जब पहले वन फिर थ्री फिर five V upon four L. अब बच्चों इस पूरे को एन वन लिख सकते हैं, फाइव एन वन लिख सकते हैं ना। तो अच्छा ये बताइए पाँच गुणे एन वन, एन वन की वैल्यू कितनी है दो सौ चौहत्तर। बच्चों आप इसका मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, हम आंसर लिख दे रहे हैं इसका, जो मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा तेरह सत्तर, ठीक बच्चों हर्ट्स। तो ये आपका आंसर हो चुका है, आप वीडियो को रोककर नोट कर लें।
चलिए बच्चों इक्कीस नंबर आइए सवाल पढ़ते हैं। क्या कह रहा है, कह रहा है बेटा 440 आवृत्ति पर एक स्वरित बंद नलिका बेटा के खुले सिरे पर रखा जाता है। यदि बंद तथा खुले सिरे के बीच की दूरी बदली बदली जा सकती है तो पहले दो अनुआ अनुनादों के लिए बंद तथा खुले सिरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। वायु में इसकी चाल दिया। बच्चों चाल कितना दिया है, 330 मीटर पर सेकेंड स्पीड दिया है और कह रहा है बेटा इनके बीच की दूरी ज्ञात करो। अच्छा बताओ बच्चों, पहले हमें दिया क्या, हमें दिया है एन, एन की वैल्यू देखिए सवाल के स्टार्ट में दिया 440 हर्ट्स। तो एक काम करो बेटा, पहले हम क्या मान ले रहे हैं, बहुत ध्यान से समझ। तो बच्चों माना एक सिरा बंद हो बेटा, एक सिरा जो है वो बंद है और दूसरा खुला है बेटा। एक सिरा क्या है, बंद है और तथा दूसरा खुला है, दूसरा खुला हो तब आवृत्ति, जो मूल आवृत्ति होती है उसकी फार्मूला हमने आपको बताया था, मूल आवृत्ति। तो बच्चों इसकी फार्मूला हमने बता दिया क्या, एन बराबर वी अपॉन फोर एल, ये होता है बेटा एल वन मान ले अगर हम, तो यहाँ से एल वन की वैल्यू निकालें तो क्या आएगा, वी अपॉन फोर एन, यही होगा बच्चों, समझिएगा ये होगा ना। आपको पहले एन वन निकालना पड़ेगा, ये निकालते हैं। मान रखिए बच्चों एल वन बटे वी, वी की वैल्यू क्या है तीन सौ तीस बटे फोर, एन की वैल्यू क्या है चार सौ चालीस, जीरो जीरो कट गया। एल वन बराबर तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, चार और तीन एक कम तीन, यानी ग्यारह से काटो बेटा, ग्यारह तिया तैंतीस, गलत हो गया बच्चों। इसको काट रहे हैं ग्यारह से, ग्यारह तिया तैंतीस, तो बच्चों ग्यारह तिया तैंतीस होगा। अब ग्यारह चौक चवालीस, चार आएगा बच्चों। ये तीन बार में कट जाएगा, ये तीन है, आप समझ लेना, आपको दिखाई दे रहा होगा तीन है, ठीक है, तीन बार में ये कटेगा। ये थोड़ा इसको डार्क कर दें, हम्म, ठीक है। चलो बेटा अब इसका हम गुणा करेंगे तो एल वन बराबर कितना आएगा तीन और नीचे आएगा चार चौक सोलह। बच्चों अगर तीन में सोलह का भाग दोगे तो क्या आएगा सोचो बच्चों, अगर हम तीन में सोलह का भाग दें तो आएगा जीरो दशमलव one eight seven five metre. इसको सेंटीमीटर में बदल दो बच्चों, सेंटीमीटर में जब इसको हम बदलेंगे तो मेरा आंसर सौ से गुणा करेंगे, क्या सौ से गुणा करेंगे तो आएगा अट्ठारह दशमलव सेवन फाइव सेंटीमीटर, सौ से हमने मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक बच्चों, चलिए आगे देखते हैं। आगे बच्चों अगर हमें क्या एल टू निकालना है तो एल टू के लिए बता बताया था ना, तो एक काम करो पहले एन एल टू डायरेक्ट ऐसे निकाल ले रहे हैं, क्या है बेटा विषम नंबर से मल्टीप्लाई करके, तो दूसरा जो मेरा लंबाई होगा वो three V upon four L होगा।
तो एन हो जाएगा बेटा एल, क्योंकि एन इधर होता है वो नीचे इधर आ जाएगा, वही बात है। अब बेटा अगर आपको एल थ्री निकालना हो तो यहाँ पर five V upon four N लेंगे, लेकिन हमें ये नहीं निकालना, केवल हमें एल टू ही निकालना, दूसरी ही लंबाई निकालनी है, ठीक बेटा, है ना। देखो तो पहले दो अनुनादों के लिए बंद पहले दो अनुनादों, तो पहला हो गया और दूसरा हो गया, तो पहले दोनों की लंबाई आ गई ना, आपको एल वन निकालना और एल टू निकालना, तो पहले की दो तीन का ही था तो हम ये लगाते हैं बच्चों, ठीक है। तो चलिए थ्री, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, बहुत ध्यान से देखिए, इसको इसको हम एल वन लिख सकते हैं। देखो V upon V upon four N को एल वन, तो बच्चों एल टू बराबर तीन, एल वन की वैल्यू कितनी है अठारह दशमलव सेवन फाइव। अब यहाँ पर गुणा कर दीजिए, इसका गुणा करेंगे तो क्या आएगा, नोट कर लो बच्चों। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर अब हम देखते हैं ट्वेंटी टू नंबर सवाल, आइए पढ़ते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। सवाल में कह रहा है बच्चों, सवाल में कह रहा है बच्चों क्या बाई छः सौ साठ हर्ट्स की आवृत्ति, बाईसवां नंबर सवाल बच्चों कह रहा है छः सौ साठ हर्ट्स की आवृत्ति एक स्वरित को पैंता पचहत्तर सेंटीमीटर बच्चों पचहत्तर सेंटीमीटर ऊंची नली के ठीक ऊपर कंप कंपित कर किया जाता है। चलिए बच्चों बाईस नंबर सवाल पढ़ते हैं, क्या कह रहा है। 660 हर्ट्स आवृत्ति के एक स्वरित को 75 सेंटीमीटर ऊंची नली के ठीक ऊपर कंपित किया जाता है, तो इस नली में जल भरा जाता है, तो जल को धीरे धीरे बाहर निकालते हैं। प्राप्त अनुनाद की नली के ऊपरी सिरे के से दो स्थितियां ज्ञात कीजिए अगर वायु की इसमें चाल दिया है। दो दो स्थितियां मतलब बेटा आपको एल वन और एल टू निकालना है। देखिए बच्चों एन की वैल्यू हमें दिया है, और देखिए बेटा ऊंचाई से मतलब नहीं, जो लिखा ना पच्चीस सेंटीमीटर ऊंची एक नली है, तो ऊंचाई से यहाँ पर आपको मतलब नहीं है। 660 हर्ट्स है, वो कहीं भी रखी जाए तो उससे हमें मतलब नहीं है। तो बेटा नली में क्या है, इसमें दो स्थितियाँ ज्ञात करनी, मतलब आपको एल वन ज्ञात करना और एल टू ज्ञात करना, इसे स्थितियाँ बोलते हैं, ठीक है, पोजीशन। यदि वी की मान आपको दिया हो कितना तीन सौ तीस मीटर पर सेकेंड। तो बच्चों आइए ज्ञात करते हैं, कैसे ज्ञात करेंगे। एल वन, एल वन बराबर क्या होगा, वी अपॉन फोर एन, क्या होगा वी अपॉन फोर एन। तो एल वन बराबर वी का मान है तीन सौ तीस बटे फोर एन, एन की वैल्यू क्या है छः सौ साठ, जीरो जीरो। बच्चों इसको अगर हम सॉल्व और करें और सॉल्व करें तो आपको वैल्यू आएगी एल वन की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, ग्यारह से काटो ग्यारह तिया, ये तैंतीस से काट देना, तैंतीस दूनी सात छठ, तो दो बार में कट जाएगा ना। यहाँ पर आइए काट देते हैं, तैंतीस एक कम तैंतीस और तैंतीस दूनी छियासठ, तो कितना आ जाएगा बच्चों एक बटे चार गुणे दो, तो एल वन की वैल्यू आ जाएगी एक बटे आठ, तो एल वन की वैल्यू आ जाएगी एक में आठ का भाग दो, बच्चों एक में आठ का भाग दोगे तो आएगा जीरो दशमलव one two five metre. Centimetre मतलब बच्चों सौ से गुणा करो बारह दशमलव फाइव सेंटीमीटर में आ जाएगा। ठीक बच्चों, और यहाँ पर हमें दूसरी स्थिति चाहिए। अब ये समझिए बेटा, ये फोर है ना, एक सिरा बंद है, वैसे भी पानी भरा है, चूरा तो बंद ही होगा। तो बच्चों जो दूसरा पॉइंट है एल टू, वो कैसे निकालोगे बताना। विषम नंबर होता है बेटा एल वन, अगर आपको एल थ्री निकालना होता कहीं रहता तो फाइव लिख देते हैं, समझ गए बच्चों। अगर एल थ्री निकालना और फोर निकालना होता तो सेवन कर देते हैं, विषम नंबर में आते हैं, ऑड नंबर, ऑड नंबर। तो बच्चा आना बताना बच्चों, एल टू बराबर थ्री गुणे N one, L one, L one का मान, एल वन का मान अभी निकाला था, ये है कितना बारह दशमलव फाइव बराबर, तो कितना आ जाएगा, तो इसका जब गुणा करेंगे three seven point five centimetre आएगा। ये फाइनल आंसर है, नोट कर लो बच्चों। बच्चों ट्वेंटी थ्री नंबर सवाल कह रहा है, एक सिरे पर बंद नलिका के खुले सिरे पर, ए, खुले सिरे के निकट तीन सौ हर्ट्ज की आवृत्ति का ध्वनि स्रोत रखने पर नली की तीव्र, तीव्र ध्वनि उत्पन्न होती है। तो नलिका की न्यूनतम लंबाई दो अन्य आवृत्तियों ज्ञात कीजिए जिसमें नलिका के बीच की ध्वनि तीन सौ तीस मीटर पर सेकेंड हो। तो बच्चों यहाँ पर आपको वी की वैल्यू जो कॉमन है वो है तीन सौ तीस मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो बच्चों आपको इसमें क्या है, एन भी गिवन है, एन कितना गिवन है तीन सौ हर्ट्स। बच्चों आप ये ध्यान दीजिए, सवाल में कह रहा है एक चीज़, कह रहा है कि नलिका की न्यूनतम लंबाई, कह रहा है ना न्यूनतम लंबाई आप एल वन मान लो, क्योंकि एल वन सबसे छोटी लंबाई होगी। क्या है ये न्यूनतम बच्चों, न्यूनतम होगी ना, क्योंकि बाकी सब में गुणा किया जाता है, एल में तो किसी का गुणा होता नहीं, तो एल वन आपकी सबसे छोटी होगी। और अन्य दो आवृत्तियाँ ज्ञात कीजिए, अन्य दो आवृत्तियाँ, इसका मतलब बेटा आपको एन टू ज्ञात करना है और एन थ्री ज्ञात करना है। क्या न्यूनतम लंबाई और अन्य दो आवृत्तियाँ, ये क्या है बेटा, ये आवृत्ति है, ये हमें ज्ञात करना है। ठीक बच्चों, आवृत्ति भी हमें ज्ञात करना है। तो एक काम करिए, आपको बेटा इसमें क्या करना है, फार्मूला लिखना है। फार्मूला क्या है, एन बराबर वी बटे फोर एल वन, ये है ना, एन बराबर वी बटे फोर एल वन। तो एल वन बच्चों ध्यान दीजिए, एल वन बराबर वी अपॉन फोर एन, ये होगा बच्चों। बच्चों ध्यान दो, यहाँ से एल वन निकालेंगे। अब सारा मान यहाँ रखो, वी का मान तीन सौ तीस बटे फोर, एन का मान तीन सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया। अब तीन से काटो, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, चार को रहने दो, तीन धाम तीस, तीन से काट दिया बेटा। अब एक काम करो बेटा, इसको मीटर में आएगा ना ये, हाँ, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं बेटा, ग्यारह बटे चालीस मीटर भाग दे दिया। ग्यारह में चालीस का अगर हम भाग दे दे तो आएगा जीरो दशमलव टू सेवन फाइव सेंटीमीटर। इसे आपको मीटर में बदलना हो और सेंटीमीटर बदलना, सौ से मल्टीप्लाई करो, सौ से मल्टीप्लाई करो, ये दो संख्या बाद पॉइंट चला जाएगा, सत्ताईस दशमलव फाइव सेंटीमीटर। ये मीटर में है, किस एक मिनट, ये मीटर में है बच्चों, किसमें ये ये मीटर में है, तो इसको हमने सेंटीमीटर बदल दिया तो सौ से गुणा कर दिया बच्चों। ये एल वन आ गई न्यूनतम लंबाई। लेकिन अन्य दो आवृत्तियाँ भी तो ज्ञात करनी बच्चों, वो कैसे ज्ञात करेंगे? तो बच्चों उसका जो फार्मूला होगा बहुत ध्यान से देखना, वो कैसे ज्ञात करेंगे। एन टू अगर हमें ज्ञात करना हो, मेरी बात समझिएगा, तो बेटा इसमें थ्री वी बटे फोर एल होता है ना, बताया था ना। तो एक काम करो, इसको हम क्या लिख सकते हैं, एन, तो हो जाएगा थ्री एन, एन लिख सकते हैं या एन वन भी लिख सकते हो। अगर आप इसे एन वन मानोगे या एन वन लिख सकते हो, यदि एन मानोगे तो एन लिख सकते हो। तो एन टू बराबर तीन गुणे एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू है तीन सौ, तो बच्चों क्या आएगा, नौ सौ हर्ट्स आएगा। तो ये आपका क्या आ गया, एन वन आ गया। बच्चों इसके बाद जो दूसरा केस है एन थ्री का, उसको लिख सकते हैं फाइव वी बटे फोर एल लिख सकते हैं बच्चों, फाइव वी. हाँ, अब इसको ध्यान से देखिए बच्चों, यहाँ ध्यान से देखिए फाइव, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, एन लिख सकते हैं, वी अपॉन फोर एल को एन, तो बेटा एन थ्री बराबर हो जाएगा फाइव इंटू एन, एन की वैल्यू कितनी है तीन सौ। तो बच्चों यहाँ गुणा करिए, एन थ्री का मान आएगा पाँच तिहाई पंद्रह सौ हर्ट्स। तो बच्चों सवाल में जो कह रहा था हमने ज्ञात कर लिया था, हमसे न्यूनतम आवृत्ति कहा गया है और ये क्या ज्ञात, ज्ञात ये ज्ञात किया गया, ये फार्मूला आपको याद रखना है, ठीक बच्चों। और न्यूनतम आवृत्ति में न्यूनतम लंबाई भी ज्ञात हो गया, अन्य दो आवृत्तियाँ भी ज्ञात हो गया, नोट कर लो बच्चों। चलिए बच्चों यहाँ पर ट्वेंटी फोर नंबर सवाल देखिए। एक सिरे पर बंद नलिका एक कंपन स्वरित अनुनाद में जब वायु स्तंभ की लंबाई लंबाई दिया है कितना, पच्चीस सेंटीमीटर, ध्यान दीजिएगा पच्चीस सेंटीमीटर। और कह रहा है अनुनाद की स्थिति तब उत्पन्न होती है जब वायु स्तंभ की लंबाई एल टू सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर है। देख लीजिए, यदि प्रयोग के समय वायु में ध्वनि की चाल, चाल क्या होती है, वी तीन सौ अड़तीस मीटर पर सेकेंड, समझिएगा, तो निकले हुए स्वर की तरंग दैर्ध्य बच्चों लेमडा ज्ञात करना है और आवृत्ति ज्ञात करना है। सवाल पढ़ लीजिए, लेमडा और आवृत्ति ज्ञात कीजिए। तो बच्चों आइए लेमडा और आवृत्ति हम ज्ञात करते हैं, उसके लिए आपको फार्मूला याद करना पड़ेगा। सबसे पहले बच्चों तरंग दैर्ध्य, लेमडा क्या होता है, तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य। बच्चों तरंग दैर्ध्य का फार्मूला क्या होता है, आइए हम आपको पहले बताते हैं फार्मूला। तो बच्चों जो इसका फार्मूला होता है तरंग दैर्ध्य का, वो होता है लेमडा बराबर क्या होता है बच्चों, लेमडा बराबर two L two minus L one, ये होगा बेटा लेमडा बराबर, क्योंकि बेटा एल बराबर होता है लेमडा बाई टू ना, बीस बंदों बीस की दूरी लेमडा बाई टू होती है, तो वही। अब बताना बताना बच्चों, लेमडा बराबर टू, एल टू का मान सतहत्तर, एल वन का मान पच्चीस, घटाओ दो, सतहत्तर से पच्चीस घटाएंगे तो बावन आएगा। क्या आएगा बच्चों भाई, सात वन से पाँच गया दो, और पाँच से दो गया, सात से दो गया पाँच, ये आ गया। इसका गुणा करिए तो लगभग आएगा एक सौ चार सेंटीमीटर। क्या आ गया बच्चों, एक सौ चार सेंटीमीटर। लेकिन लेकिन हमें अभी बेटा एन आवृत्ति ज्ञात करना है ना, तो बेटा हम आपको एक फार्मूला बता रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। देखिए बेटा v बराबर होता है एन लेमडा, फार्मूला पढ़ा था ना, v बराबर एन लेमडा होता है कि नहीं होता है। अब देखिए बेटा यहाँ पर ये अगर आपने फार्मूला पढ़ा है तो यहाँ से बेटा आप क्या ज्ञात कर सकते हैं, एन। कैसे एन निकालेंगे जब आप यहाँ से, तो लेमडा नीचे जाएगा तो v बटे लेमडा आएगा। तो एन बराबर v का मान कितना दिया है, तीन सौ अड़तीस। बच्चों सेंटीमीटर में ना, इसे मीटर में बदलना पड़ेगा, सौ से भाग देना पड़ेगा। ठीक बच्चों, अगर इसे मीटर में बदलोगे तो सौ से भाग देना पड़ेगा। इसमें समझिए एक सौ चार है, जब सौ से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा बेटा, एक सौ चार है, सौ से भाग देंगे तो वन पॉइंट जीरो फोर हो जाएगा। ये हम सेंटीमीटर में मीटर में लगा रहे हैं बेटा, क्योंकि बेटा वेलोसिटी किसमें दी है, मीटर पर सेकंड में। ठीक है, चाहे आए इसको भी आप बदल सकते हैं। चलिए बच्चों पॉइंट हटाएंगे, दो जीरो पर बढ़ाएंगे तो एन बराबर आएगा three eight eight zero zero बटे पॉइंट हटा के दो जीरो बढ़ाया तो एक सौ चार आ गया। बच्चों जब आप इस, चलिए बच्चों देखिए यहाँ थ्री थ्री एट है बच्चों, देख लो थ्री थ्री एट है ना, तो बच्चों यहाँ क्या कर दो, थ्री थ्री एट है, अब इसमें भाग देंगे तो आपका आंसर ये आ जाएगा, नोट कर लो।
चलिए बच्चों ट्वेंटी फाइव नंबर सवाल पढ़ते हैं। क्या कह रहा है, एक अनुनाद नली में पहला अनुनाद बाईस दशमलव फाइव सेंटीमीटर, दूसरा सत्तर सेंटीमीटर, तो अत्यंत संशोधन व तीसरे अनुनाद की लंबाई ज्ञात करो। बहुत ध्यान से देखिएगा बच्चों, यहाँ पर देखिए बेटा पहला अनुनाद का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर आपको बेटा एल वन दिया है, क्या दिया है, एल वन, पहला अनुनाद कह रहा है ना बाईस दशमलव फाइव सेंटीमीटर, और कह रहा दूसरा अनुनाद मतलब एल टू सत्तर दशमलव जीरो सेंटीमीटर। इसको आप चाहे मीटर में बदल दो या तो सेंटीमीटर में हल कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहा अत्यंत संशोधन, इसका मतलब बेटा क्या होता है, ई होता है बेटा, ई फाइंड करना, इसे बोलते हैं अंत्य संशोधन। क्या बोलते हैं, ये निकालना है बच्चों। और तीसरे अनुनाद की लंबाई बच्चों यहाँ पर एल थ्री निकालनी है, तीसरे अनुनाद की लंबाई हमें निकालनी है। तो एक काम करिए बच्चों, अब यहाँ ध्यान दीजिए, इस सवाल में हमें सबसे पहले हम ई निकालते हैं। इसके लिए हमने आपको फार्मूला बताया था, क्या था फार्मूला, अंत्य संशोधन। अब ई बराबर L two minus three L one बटे टू, तो ई बराबर एल टू, एल टू का मान कितना है सत्तर, three into L one, L one कितना है बच्चों बाईस दशमलव फाइव बटे दो। बच्चों आइए यहाँ सॉल्व करते हैं। ई बराबर बच्चों पहले आप ये सत्तर लिखो, माइनस गुणा करो बेटा इसमें बाईस दशमलव फाइव का तीन में गुणा करो, बताइए क्या आया, सिक्सटी सेवन दशमलव फाइव बटे दो आएगा। अब बच्चों ई बराबर सत्तर से सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव घटाइए, तो घटाएंगे टू पॉइंट फाइव आएगा, घटा के देख लो बच्चों बटे दो। बच्चों अब हम सोच रहे हैं इसका भाग दे दो, वन पॉइंट टू फाइव आएगा सेंटीमीटर में। तो बच्चों ये अत्यंत लंबाई आ गया मेरा, ठीक। अब हमें निकालना क्या है एल थ्री। तो बच्चों एल थ्री का फार्मूला क्या होता है आइए देखते हैं। तो बच्चों देखो अब इसके बाद आगे एल थ्री कैसे ज्ञात करेंगे, उसके लिए लगाएंगे प्रथम अनुनाद। <clears throat> प्रथम अनुनाद बेटा प्रथम अनुनाद का जो फार्मूला होता है वो होता है एल वन प्लस ई बटे लेमडा बाई फोर, इसे इक्वेशन नंबर एक मान लेंगे। या तो बच्चों यहाँ चार को इधर गुणा कर दो तब इक्वेशन मानो, चार के इधर गुणा करोगे तो four L one plus four E बराबर लेमडा आएगा, इसे समीकरण एक मान लेना। क्या मान लेना, समीकरण एक। ठीक है बच्चों, ये फोर है। अब ऐसे ही हम प्रथम के बाद हम लगाएंगे किसमें, अब हम लगा रहे हैं द्वितीयक तृतीयक अनुनाद, तृतीयक अनुनाद।
अनुनाद। द्वितीयक के बाद आ गया तृतीयक, प्रथम, द्वितीयक और तृतीयक। तो बच्चों इसमें कौन सा फार्मूला लगेगा, इसमें ये लगेगा आपका एल टू एल थ्री, तृतीयक है ना बच्चों, तृतीयक एल थ्री प्लस ई बटे बेटा इसके बाद विषम नंबर यहाँ शायद चलता है, विषम नंबर पहले इसमें वन चला, द्वितीयक में थ्री चलेगा और तृतीयक में फाइव चलेगा, तो फाइव लेमडा बाई फोर आएगा। समझिएगा बेटा क्या आएगा, फाइव लेमडा बाई फोर। तो यहाँ बच्चों अगर हम लेमडा की वैल्यू निकालें तो इसको चार की तरफ भेज दे रहे हैं, तो आएगा four L three plus E बराबर five five lambda, five lambda. तो बच्चों लेमडा का मान यहाँ रख दो, लेमडा का मान रखने पर मान रखो बेटा four L three plus E into five. Lambda का मान क्या है बेटा, ये है, देखिए पूरा लेमडा का मान है, ये पूरा क्या है, लेमडा का मान है। तो क्या है, four L one plus four E, अंदर गुणा करो बेटा, four L three plus four E बराबर पाँच चौक बीस एल वन पच पाँच चौक बीस ई, यही आएगा बच्चों। अब देखिए ई को एक तरफ रखो, बाकी सबको एक तरफ। देखिए सब में चार से डिवाइड हो रहा है ना, चार से पहले डिवाइड दो, सब में चार का डिवाइड हो रहा है, हो रहा है ना बच्चों। तो सब में चार का डिवाइड दो, चार एक कम चार, चार एक कम चार, चार पंचे बीस, चार पंचे बीस। तो यहाँ बेटा एल थ्री की वैल्यू निकालेंगे तो ये उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो five L one plus four E आएगा। अब यहाँ पर मान रख के सॉल्व करिए, देखिए कैसे, five L one, L one की वैल्यू कितनी है, बाईस दशमलव five plus four E, E की वैल्यू कितनी है देख लीजिए वन पॉइंट टू फाइव। तो बच्चों अगर हम यहाँ सॉल्व करें, समझिएगा इनको गुणा कर दें, अगर बच्चों इनका हम गुणा करें तो क्या आएगा, गुणा करके देख लीजिएगा, अप्रॉक्सी आएगा वन वन टू पॉइंट फाइव। अब इसका आप गुणा करेंगे तो आपका आएगा फाइव, क्या आएगा बच्चों, फाइव आ जाएगा। करके देख लीजिएगा, इसका आएगा फाइव पूरा पूरा। जब इनको ऐड करोगे आप तो आपका आंसर आएगा वन वन सेवन दशमलव फाइव सेंटीमीटर। ये आ गई तीसरी लंबाई। नोट कर लो बच्चों। ट्वेंटी सिक्स नंबर सवाल क्या कह रहा है बच्चों, ट्वेंटी सिक्स नंबर सवाल कह रहा है एक पच्चीस सेंटीमीटर लंबी बंद आर्गन, आर्गन नलिका चालीस डिग्री सेल्सियस पर है ना, मेरा चालीस डिग्री सेल्सियस पर आवृत्ति ज्ञात करनी है यहाँ पर बच्चों। ज्ञात करो जब टी की वैल्यू कितनी हो, चालीस डिग्री सेल्सियस। ध्यान दीजिएगा टी की वैल्यू कितनी हो, चालीस डिग्री सेल्सियस पे आवृत्ति ज्ञात करो। और वी का जो मान दिया है कितना दिया है, तीन सौ तीस मीटर पर सेकेंड। तो आइए बच्चों जीरो डिग्री पर आइए। अब ये कितने डिग्री पर है बेटा, जीरो डिग्री सेल्सियस पर है, समझिएगा।
जीरो डिग्री सेल्सियस पे आपको ये दिया है। तो हम ये चाह रहे हैं, ध्यान दो बच्चों। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले बेटा हम we zero degree पर इसको आइए चालीस डिग्री पर निकाल लें। तो बेटा वी टी बराबर फार्मूला एक होता है, आप याद रखिएगा। क्या होता है बेटा, वी प्लस जीरो दशमलव सिक्स वन टी होता है। क्या होता है, टी। ये होता है एक फार्मूला, आपको याद करना पड़ेगा। चाल को जीरो डिग्री सेल्सियस के चाल को किसी अन्य डिग्री पे बदलने के लिए, कन्वर्ट करने के लिए फार्मूला होता है बच्चों। अगर हम वी चालीस लिख दें, टी की जगह चालीस रखें, और वी का मान दिया तीन सौ तीस प्लस जीरो दशमलव सिक्स वन इंटू टी का मान है चालीस। देख लीजिए टी का मान चालीस, इसको सॉल्व करिए तो आपका चालीस डिग्री पे जो वेग आएगा तीन सौ तीस। अब बच्चों जब इसका आप गुणा करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा चौबीस दशमलव फोर जीरो। आप गुणा कर लीजिएगा, हम करके आप पहले गुणा उड़ा करके हम रख लेते हैं, बाद में जब केवल लिखना होता है आप कर लीजिएगा गुणा। अब इनको जब ऐड करेंगे तो आ जाएगा three five four point four zero metre per second. बच्चों ये आपका आंसर आ गया क्या वेग में। लेकिन हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है आवृत्ति। क्या सवाल में निकालना है, फ्रिक्वेंसी निकालना सवाल में कह रहा है ना बेटा, आवृत्ति ज्ञात करो। तो हम आपको एक फार्मूला बता रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। इस सवाल में लंबाई दिया है बच्चों, सवाल के स्टार्ट में कह रहा पच्चीस सेंटीमीटर लंबी, तो पच्चीस सेंटीमीटर है, आप इसे मीटर में बदलो पहले। तो बच्चों जब आप इसे मीटर में बदलोगे तो क्या होगा, पच्चीस से भाग दोगे, सौ से भाग दोगे तो ये मीटर में बदल जाएगा, तो कट जाएगा पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, तो बेटा एक बटे चार आएगा। अब एक काम करिए बच्चों, यहाँ पर क्या करिए, फार्मूला लगाइए। फार्मूला क्या, बंद आर्गन पाइप के लिए हमने आपको एक फार्मूला बताया था आवृत्ति का। बेटा बंद आर्गन पाइप की मूल आवृत्ति की मूल आवृत्ति बच्चों इसका हमने आपको फार्मूला बताया होगा, एन बराबर वी बटे फोर एल बताया होगा ना बच्चों। लेकिन चालीस डिग्री सेल्सियस की बात हो रही बच्चों, तो चालीस डिग्री सेल्सियस के लिए निकालेंगे वी का मान। अब देखिए आप भी चालीस भी मान सकते हो, अगर सरफेस में लिखना था तो चालीस लिख सकते हो, लेकिन फार्मूला यही लगेगा। तो बेटा यहाँ भी चालीस सरफेस में आप लगा दो, और यहाँ भी चालीस लगा दो सरफेस में, यहाँ भी चालीस लगा दो, तो सरफेस में चालीस डिग्री चलेगा। अब वी चालीस का मान कितना है, three five four point four zero, और फोर एल की वैल्यू कितनी है बेटा, एक बटे चार, तो चार से चार कैंसिल, तो आपका एन चालीस दो आ गया चालीस डिग्री सेल्सियस पर, वो कितना आया बेटा, ध्यान से देखो, ये आपका आंसर है three five four point four hertz. तो बच्चों नोट कर लो, चलिए बच्चों सवाल नंबर ट्वेंटी सेवन पढ़ते हैं। क्या कह रहा है ट्वेंटी सेवन नंबर सवाल में? कह रहा दोनों सिरे पर खुले। बच्चों जब सिरा क्या हो, खुला हो, क्या हो, जब सिरा खुला हो तो आपको बेटा लंबाई दिया है, लंबाई कितना दिया है, फोर एट दशमलव एट सेंटीमीटर। आप इसे मीटर में बदल दो, सौ से भाग दे दो तो जीरो दशमलव फोर एट एट मीटर आ जाएगा। ठीक बच्चों, और यहाँ पर आप देखिए एक चीज़, इसकी मूल आवृत्ति दिया है, मूल आवृत्ति कितना दिया है, तीन सौ बीस मीटर पर सेकेंड। ठीक बच्चों, ये आपको दिया है। और सवाल में कह रहा है बेटे त्रिज्या ज्ञात करो, क्या ज्ञात करो, त्रिज्या। और दूसरा केस भी इसमें इन्होंने लगा दिया सवाल में। क्या है दूसरा केस इनका? दूसरा केस ये, यदि बंद कर दे, यदि सिरा को हम क्या करते हैं, बंद, अगर हम उनके एक सिरे को, किसी एक सिरे को बंद करें, ठीक है, एक सिरे को बंद कर दें, समझिएगा आप, तब तब बेटा इनकी आवृत्ति क्या होगी, आवृत्ति ज्ञात करना है। तो एक काम करिए, आइए हम पहले फार्मूला लगाते हैं, फार्मूला एक अलग से लगाने चल रहे हैं, सवाल को आगे बढ़ाने चल रहे हैं। फार्मूला क्या है बच्चों, अब मूल आवृत्ति का फार्मूला, मूल आवृत्ति, ठीक, आवृत्ति अत्य संशोधन, संशोधन। तो बच्चों यहाँ पर क्या होता है, एन बराबर वी बटे two L plus two E, क्या होता है बच्चों, टू ई। ये आपको फार्मूला याद करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, याद कर लेंगे ना। चलिए आइए सवाल इसमें लगा के हम इसको हल करने चल रहे हैं। बच्चों मान रखिए यहाँ पर, अब एक बात और आपको याद करना पड़ेगा, जो इनका नियम था, किसका, एक लॉर्ड रैले थे, कौन थे, रैले। तो इन्होंने कहा था जो ई होता बेटा, जो ई होता है, सब जानते होता है, तो ये जीरो दशमलव सिक्स आर के बराबर होता है। ये उन्होंने नियम दिया था, प्रूफ भी कराया था। यहाँ तो प्रूफ कराने का समय नहीं है, यहाँ तो न्यूमेरिकल सॉल्व करना है हमें, तो आप याद कर लो, ये मान यहाँ रखो। तो बेटा एन की जगह देखा जाए, एन की वैल्यू रखें, एन की वैल्यू कितनी है, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस बराबर वी की वैल्यू है तीन सौ बीस। कैसे पता बेटा, लास्ट क्वेश्चन में दिया, लास्ट में वी की जो वैल्यू है तीन सौ बीस, ये प्रश्नानुसार, प्रश्न में दिया है, प्रश्नानुसार आप देख लीजिएगा बुक में, ठीक है, दिया है। अब अब बताइए बच्चों, बटे टू एल, एल की वैल्यू कितनी है बेटा, जीरो दशमलव four eight eight plus two, two E, E की जगह क्या रख सकते हैं बेटा, ई की जगह लिख सकते हैं जीरो दशमलव सिक्स आर.
ये कट जाएगा तो इसको हम इधर भेज देंगे तो वन आएगा बेटा। जब इसको इधर भेजेंगे तो मेरा आंसर आएगा टू जीरो दशमलव फोर एट एट प्लस, अब इसका गुणा करेंगे वन पॉइंट टू आर बराबर वन, यही तो आएगा बच्चों जब कट जाएगा। तो एक काम करिए, दो को नीचे भेज दे रहे हैं, यहाँ डिवाइड हो जाएगा। जब दो को हम इधर भेजेंगे, या तो दो का गुणा कर दो बेटा, या तो दो को नीचे भेज के डिवाइड कर दो, तो नीचे भेज के हम डिवाइड कर दे रहे हैं, समझिएगा बच्चों। जब एक बटे दो, एक में दो का भाग देंगे जीरो दशमलव फाइव आ जाएगा, आ जाएगा बच्चों। यहाँ से वन पॉइंट टू आर की वैल्यू निकालेंगे तो जीरो दशमलव फाइव से हमें घटाना पड़ेगा, क्या जीरो दशमलव फोर एट एट घटाना पड़ेगा बच्चों, ठीक है। अब हम यहाँ क्या करने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिए। वन पॉइंट टू आर, जब इससे आप घटाएंगे इसको, बहुत ध्यान से देखिएगा, तो आपका आंसर आएगा वन पॉइंट टू, ठीक है, यही आएगा, ठीक है बच्चों। लेकिन ये नहीं आ पाएगा, ये देखते हैं बच्चों। जब आप इसको घटाएंगे तो आएगा जीरो दशमलव जीरो वन टू, ये आएगा बच्चों, ठीक है। जब आप घटाएंगे इसको, घटा लीजिएगा कहीं अपने, ठीक बच्चों, ये आएगा। या तो आइए घटा के दिखा देते हैं, जीरो दशमलव फाइव जीरो जीरो लिखिएगा और जीरो दशमलव फोर एट एट लिखिएगा। जब इसको आप घटाएंगे, हासिल लेके दस, दस में से आठ गया दो, नौ में से आठ गया एक, और यहाँ जीरो बचेगा। देखिए आया ना बच्चों, वही ये आएगा। यहाँ आर की वैल्यू निकालेंगे तो जीरो दशमलव जीरो वन टू बटे वन पॉइंट टू। बच्चों जब इसका आप भाग देंगे, या तो सौ से गुणा कर दो, ये मीटर में ना बेटा, सौ से ऊपर गुणा करो सेंटीमीटर, जैसे सौ से गुणा करेंगे दो संख्या पहले पहुंच जाएगा, वन पॉइंट टू बटे वन पॉइंट टू सेंटीमीटर में हो जाएगा। आप भाग देंगे तो वन सेंटीमीटर आएगा रेडियस। तो रेडियस कितनी आ गई बच्चों, रेडियस मेरी आ गई वन सेंटीमीटर। लेकिन अभी यहाँ पर हमें निकालना है क्या, अभी हमें निकालना है आवृत्ति जब सिरा बंद हो। बच्चों जब एक सिरा बंद हो, बंद हो एक सिरा, क्या एक सिरा लिख दो या एक सिरा बंद हो, जैसा आपका मन है। तो बच्चों यहाँ आवृत्ति का फार्मूला क्या होगा, यहाँ पर जब बंद होता है तो we upon जो यहाँ पर टू है यहाँ फोर हो जाएगा, four L plus two E, ये होता है फार्मूला। ठीक बच्चों, एन बराबर सारी वैल्यू यहाँ पर पुट करो। पहली बात तो यहाँ पर सारी वैल्यू हमें पुट करना होगा। आइए पुट करते वी का मान कितना दिया है, वी का मान वही है तीन सौ बीस बटे फोर, एल की वैल्यू जीरो दशमलव four eight eight plus two, E का मान क्या है जीरो दशमलव सिक्स आर. भैया ई की जगह क्या रखोगे, जीरो दशमलव सिक्स आर. तो एक काम करो बच्चों, बच्चों इस फॉर्मूले में टू नहीं चलता है ना, यहाँ पर फोर प्लस ई होगा केवल। ये फार्मूला आप याद रखना। ई की वैल्यू क्या है बेटा, जीरो दशमलव सिक्स आर. तो बच्चों इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, आइए देखते हैं। तीन सौ तैंतीस बटे चार जीरो दशमलव फोर एट एट बटे जीरो दशमलव सिक्स है। बेटा आर की वैल्यू क्या है, मीटर में ना, सेंटीमीटर में, लेकिन जब मीटर में निकालेंगे तो सौ से में भाग देना पड़ेगा, क्योंकि सवाल को हम मीटर में लगा रहे हैं। ठीक बच्चों, अब यहाँ पर क्या करना है, हम सोच रहे हैं एलसीएम ले लें। चार से इसको काट दो पहले ऊपर, चार आठ, देखिए बेटा चार अट्ठे बत्तीस, एक इधर जाएगा तो चार दूनी आठ पॉइंट, तो बच्चों एक आए क्या आएगा, चार पच्चे दो आएगा, चार पंचे बीस, हाँ तो पाँच आ जाएगा। बच्चों जब एलसीएम लेंगे हम नीचे तो इसका इधर गुणा होगा, तो बेटा ये पॉइंट दो संख्या इधर आ जाएगा, समझिएगा, प्लस जीरो दशमलव सिक्स और बटे वाला सौ ऊपर पहुंच जाएगा। देखो ये बटे में जो सौ आएगा ऊपर पहुंच जाएगा। अब बेटा नीचे जोड़ो तो ऊपर गुणा कर दो, तो बताइए क्या आया। बच्चों जब ऊपर हम गुणा करेंगे तो मेरा आएगा एट टू फाइव जीरो गुणा कर लेना, और नीचे जब जोड़ेंगे तो क्या आएगा, छः आठ, छः आठ चौदह का चार, हासिल लगा एक, जीरो आठ एक नौ हो जाएगा, क्या आ जाएगा नौ दशमलव यहाँ लग जाएगा, ये चार रहेगा, तो ये आ जाएगा आंसर हमारा। ठीक, मेरी बात समझिएगा। अब बच्चों इसमें अगर हम डिवाइड दें, क्या करें, डिवाइड दें। बच्चों बी का मान कितना है, तीन सौ बीस, यहाँ गड़बड़ी हो चुकी है तो क्या होगा तीन सौ बीस, जब इसका आप डिवाइड देंगे तो आठ आएगा। चलिए बच्चों यहाँ जब क्या होगा बीस होगा तो चारों आठ बत्तीस, आठ आएगा। आप समझिए एलसीएम लेंगे ये उधर चला जाएगा, तो बेटा जब इसको काटेंगे चार अट्ठे बत्तीस तो एक जीरो आएगा। जब इसका गुणा करेंगे तो आठ हज़ार हो जाएगा। किसका गुणा करेंगे, सौ का गुणा करेंगे। तो बच्चों अब इसमें आठ हज़ार में आप भाग देंगे फोर नाइन पॉइंट फोर का, तो जैसे आप इसका डिवाइड देंगे तो आपका आंसर आएगा वन सिक्स टू हर्ट्स। तो ये आपका फाइनल आंसर है, नोट कर लो बच्चों। चलिए बच्चों ट्वेंटी एट नंबर सवाल क्या कह रहा, आइए पढ़ते हैं। बच्चों ट्वेंटी एट नंबर जो सवाल है इसको ध्यान से पढ़िए। सवाल कह रहा जब एक सिरे पर बंद एक वायु एक अनुनाद नली की सबसे छोटी लंबाई, मान लीजिए एल वन है बच्चों, कितना है बत्तीस सेंटीमीटर। आप इसे मीटर में बदलो बच्चों तो सौ से भाग दे दो, ये आ गया मीटर में। और तब इसकी आवृत्ति जो एन वन है कितनी है, दो सौ छप्पन हर्ट्स होती है, समझिएगा मेरी बात। और अब क्या कह रहा है बेटा सवाल, कह रहा है बेटा यदि इसकी द्विभुज के साथ ध्वनि उत्पन्न करता है। और कह रहा है जब बेटा इसकी आवृत्ति कितनी है, एन टू, एन टू तीन सौ चौरासी हर्ट्स कर दिया जाए तो इसकी जो लंबाई एल टू है वो क्या है, बीस दशमलव एट सेंटीमीटर होती है। इसको मीटर में बदलो बेटा तो आएगा, ये आया कैसे, सवाल पढ़िए ध्यान से पढ़िए बेटा सवाल को। ये आपका एल वन एल टू है, ये आपका एल वन है, ये आपका एन वन है, ये आपका एन टू। निकालना क्या है सवाल में, कह रहा ध्वनि की चाल और अत्यंत संशोधन ज्ञात कीजिए। बेटा चाल क्या होती है, वी ज्ञात करना है, समझ रहे हैं, हमें चाल ज्ञात करनी है और दूसरे में ई ज्ञात करना। ई क्या है बेटा, संशोधन, अत्यंत संशोधन ये हमें ज्ञात करना है। चलिए बच्चों आइए ज्ञात करते हैं, कैसे ज्ञात होगा, बस आइए आप ध्यान से देखते रहिए, ज्ञात हो जाएगा। तो बच्चों सबसे पहले बेटा हम इसमें दो समीकरण लिखेंगे। क्या है, जब एक सिरा बंद हो, एक सिरा बंद हो, बंद हो तो बच्चों फार्मूला क्या होगा, आइए देखते हैं। एन बराबर वी बटे फोर एल प्लस ई, ये होता है फार्मूला। तो बच्चों एक काम करते हैं, यहाँ पर मान रख के समीकरण एक बनाते हैं, दोनों को डिवाइड करते हैं। कैसे होगा आइए देखते हैं। यहाँ सोच रहे हैं वी का मान पहले निकाल ले बच्चों हम, क्योंकि वेलोसिटी दोनों को सेम होगा, तो वी बराबर निकालेंगे तो यहाँ एन वन यहाँ एल वन कंडीशन लगाएंगे। समझो वी का मान निकालेंगे तो आप इसको इधर भेजोगे बेटा, ठीक है, इसको इधर भेजोगे तो आएगा N one four L one plus E, इसको समीकरण एक मान लो, ऐसे समीकरण दो बना लो, एन टू फोर, बहुत ध्यान से देखिएगा, N two four L two plus E समीकरण दो बन गया। और दोनों को इक्वल करो बच्चों, जब आप इक्वल करेंगे दोनों को, समीकरण एक व दो का लेफ्ट हैंड सेम है, एक व दो का, जब इक्वल करेंगे तो आएगा N one four L one plus E, N two four L two plus E, तो फोर से फोर कैंसिल, समझिएगा मेरी बात, फोर से फोर कैंसिल। अब यहाँ पर देखिए एन वन की वैल्यू कितनी है, ध्यान से देखिए, एक काम करिए ई को पहले एक तरफ गुणा करिए, पहले इसका सोच रहे हैं गुणा करके ई को किनारे करते हैं, फिर सारी वैल्यू रखते हैं, ठीक। तो मेरे पास एन वन, एन वन का मान रख दीजिए कितना है बेटा, पहले आइए गुणा करते हैं, N one L one, N one E, N two L two, N two E, E वाले एक तरफ और बाकी सबको एक तरफ, N one E minus N two E, N two L two, बेटा इसको इधर ला के minus N one L one होगा, ठीक बच्चों। यहाँ से हम ई कॉमन कर ले रहे हैं, क्या कर ले रहे हैं, कॉमन, ठीक है। अब बताइए जब ई कॉमन कर लेंगे तो क्या आएगा, N one minus N two, ठीक है। अब यहाँ मल्टीप्लाई करने के लिए वैल्यू पुट करते हैं, आइए बच्चों वैल्यू पुट करते हैं। अब एन टू की वैल्यू कितनी है, एन टू ये है थ्री फोर फोर तीन सौ चौरासी into L two, L two कितना है एन टू में एल टू का गुणा किया जाएगा कितना है बेटा, जीरो दशमलव two zero eight minus N one कितना है दो सौ छप्पन इंटू एल वन कितना है जीरो दशमलव थ्री टू। बच्चों यहाँ पर घटा दो, एन वन कितना है, एन वन मेरा था दो सौ छप्पन माइनस एन टू कितना है तीन सौ चौरासी, समझिएगा तीन सौ चौरासी बराबर। आइए बच्चों इनका गुणा करके लिखते हैं हम। बच्चों जब आप तीन सौ चौरासी का जीरो दशमलव टू जीरो एट में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा। अब जब आप दो सौ छप्पन का मल्टीप्लाई जीरो दशमलव थ्री टू में करेंगे ये आएगा। बच्चों जब आप इसको इससे घटाएंगे ये आएगा, जब इनको इससे घटाएंगे तो ये आएगा। बच्चों यहाँ माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो बच्चों अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, अगर हम इसका डिवाइड दें, समझिएगा मेरी बात, एक सौ अट्ठाईस का टू दशमलव जीरो फोर में अगर हम एक सौ अट्ठाईस का डिवाइड दें तो मेरा आंसर आएगा क्या, तो आएगा जीरो दशमलव जीरो वन फाइव सेवन सेंटीमीटर आएगा बच्चों, समझिएगा। अगर बच्चों में इसको एक रिपीट एक यहाँ बढ़ा दे तो ये रिपीटिंग रुक जाएगी, तो जीरो दशमलव वन सिक्स सेंटीमीटर लिख सकते हैं। अब सौ से गुणा कर दो, सॉरी सॉरी मीटर में आएगा बच्चों, किसमें आएगा, मीटर में। अब सौ से गुणा कर दो सेंटीमीटर में बदल जाएगा, तो वन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर में ये आ जाएगा। ठीक बच्चों, नोट कर लो। अभी हमें इसमें निकालना है क्या, वेग। तो बेटा समीकरण एक में वैल्यू को पुट कर दो, फ्रॉम इक्वेशन नंबर फर्स्ट, समीकरण एक से। तो बच्चों आप बताइए समीकरण एक क्या है, V N one, N one कितना है दो सौ छप्पन इंटू फोर और ब्रैकेट में एल वन, एल वन कितना है जीरो दशमलव थ्री टू प्लस ई, ई का मान कितना है वन पॉइंट एक मिनट सेंटीमीटर में ना बच्चों ये, लेकिन ये मीटर में रखा गया तो इसको मीटर वाला मान रखो, ये वाला मान ये रखेंगे बच्चों, ठीक मीटर में है। तो क्या आएगा मान जीरो दशमलव जीरो वन सिक्स। बच्चों इसको अगर हम सॉल्व करें, गुणा करिए बच्चों, जब इसको जोड़ेंगे ये आएगा और चार का गुणा करेंगे ये आएगा। जब एक हज़ार चौबीस का zero zero point three three six में मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा तीन सौ चवालीस दशमलव जीरो सिक्स। तो इसको हम इतना ही लिखेंगे मीटर पर सेकंड में। तो बच्चों ये मेरा वी आ चुका है, आप नोट कर लो, ये आपका आंसर है बच्चों।
दोस्तों यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। और भी अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, तो हम उस पर बहुत ही जल्द से जल्द वीडियो को बनाएंगे। चलिए धन्यवाद।